नमस्ते, मैं Shreyas Badiye आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। जैसे कि हमने world history सीरीज को स्टार्ट किया था और दो लेक्चर ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं, मैं आपको उसके बैकग्राउंड्स पूरे बता चुका हूँ। जैसे कि हमने पहले लेक्चर में फ्यूडलिज्म को, चर्च को कवर किया, दूसरे लेक्चर में हमने कुछ मॉडर्नाइजेशन जो हो रहा था, मॉडर्न ईरा की तरफ जब हम बढ़ रहे थे उसे पढ़ा। अब ये चीज़ों को अप्लाई करने का टाइम आ चुका हो। अब जो होने वाला था यूरोप में वो अब टाइम बदलने वाला था, तो टाइम को बदलते हुए देखेंगे नई चीज़ों का फिर से डेवलपमेंट होगा, न्यू डेवलपमेंट्स देखने मिलेगा, कुछ चीज़ों का फिर से रिवाइवल होगा, फिर से कुछ चीज़ों का Rebirth होगा और इसी टर्म को कहा जाएगा renaissance. तो इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे renaissance. Renaissance एक ऐसा टॉपिक है जो बहुत बार world history में पूछा जाता है। Renaissance one of the most important topics of world history माना जाता है। Renaissance को मैं आपको पढ़ाऊंगा एक एक चीज को पार्ट पार्ट में डिवाइड करके, ताकि आप आसानी से इसे समझ पाए। इस वीडियो को आखिरी तक देखिएगा और renaissance के बारे में पूरी कंप्लीट इंफॉर्मेशन कलेक्ट कीजिएगा और एग्जाम में इसमें बहुत अच्छे से आंसर राइटिंग करने की कोशिश कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को, that is third lecture from world history on Renaissance. So चलिए देख लेते हैं जो लेक्चर थ्री है जिसमें हम renaissance को पढ़ने वाले हैं। Renaissance में हम क्या-क्या पढ़ेंगे? Renaissance में हम जो भी चीज़ें पढ़ेंगे वो सबसे पहले देखते हैं। तो उसमें हम देखने वाले हैं मीनिंग क्या होता है renaissance का, वो बैकग्राउंड देखेंगे, ओरिजिन देखेंगे, ओरिजिन कैसे हुआ renaissance का। उसके अलावा हम देखेंगे कि renaissance का जन्म कहाँ पे हुआ, तो renaissance का जन्म Italy में हुआ। Italy में कैसे क्या हुआ ये हमें पता चलेगा। हम ये भी देखेंगे कि ऐसे कौन से फैक्टर्स थे जिसके कारण renaissance जो था ये इम्पैक्ट इस पे हो रहा था, जैसे कि फ्यूडलिज्म का ख़त्म होना, चर्च का ख़त्म होना, यानी चर्च का जो इन्फ्लुएंस था उसका ख़त्म होना, वो मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था ये सब चीज़ें। या फिर Geographical Discovery हुई नई नई, है ना, नई नई चीज़ें डिस्कवर किए गए, या फिर printing press का इन्वेंशन होना, या कॉन्स्टेंटिनोपल जो एम्पायर था ये फॉल हो जाना, ये ख़त्म हो जाना, या फिर नए नए ट्रेड रूट्स लोगों को मिल जाना। उसके अलावा हम देखेंगे Features. Features में हमें पढ़ना है Rebirth and Rediscovery किस तरह से की गई, वापस से चीज़ों को किस तरह से डिस्कवर किया गया, क्लासिकल लर्निंग्स के रिवाइवल हुए, प्रिंट, Renaissance Painting जो है वो हम पढ़ेंगे, renaissance का हम स्कल्पचर पढ़ेंगे, जो मूर्तियां हैं वो, Renaissance और साइंस ये क्या था उस वक्त का साइंस, या फिर Astronomy जो थी ये पढ़ेंगे। Astronomy के साथ साथ हम Medical साइंसेस पढ़ेंगे और मैथमेटिक्स पढ़ेंगे और उसके बाद एंड में इन सब चीज़ों को कंक्लूड कर देंगे। तो इतने सब टॉपिक्स होते हैं, इतने पूरे टॉपिक्स होते हैं जो हमें renaissance में पढ़ने होते हैं। तो renaissance जो था ये क्या था और क्या नहीं, बेसिक चीज़ से शुरू करेंगे, that is meaning of Renaissance. तो जब हम renaissance के मीनिंग की तरफ आते हैं तो सबसे पहले आपको बता दूं renaissance का मीनिंग होता है वो है Rebirth, किसी भी चीज़ का वापस से जन्म होना, या फिर हम कह सकते हैं कि रिवाइवल, किसी चीज़ का रिवाइवल होना। अब रिवाइवल होना कह सकते हैं या फिर हम Rebirth कह सकते हैं। तो पुरानी चीज़ें वापस आ रही थी, पुरानी चीज़ें कैसे वापस आई कैसे नहीं, आगे हमें इसको डिटेल में डिस्कस करना ही है। तो हम कहेंगे कि जो क्लासिकल जो लर्निंग्स थी क्लासिकल सिविलाइजेशंस की, ग्रीस और रोम की, वो लर्निंग्स फिर से वापस आ रही थी renaissance के टाइम पे। आप देख रहे थे इसके पहले के लेक्चर्स में कि चीज़ें जो थी वो काफ़ी बुरी दिखाई दे रही थी। फ्यूडल सिस्टम बहुत बुरा था, चर्च का इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा था, लोगों को प्रॉब्लम्स जा रही थी। तो यहाँ पे हम सिर्फ ये नहीं कह सकते कि यहाँ सिर्फ Rebirth या रिवाइवल हुआ, यहाँ पे काफ़ी सारे नए डेवलपमेंट्स भी हुए, है ना। तो renaissance में हम कह सकते हैं कि Rebirth भी हुआ, रिवाइवल भी हुआ और काफ़ी सारे नए डेवलपमेंट्स भी हुए। कुछ आर्ट्स जैसे फील्ड में, लिटरेचर में, रिलीजन में, फिलोसॉफी हो गया, साइंस हो गया या पॉलिटिक्स हो गया, इन सब जगह पे अच्छे अच्छे हमें डेवलपमेंट्स भी देखने मिले। यही सब हमें यहाँ पे पढ़ना है। तो ये एक बेसिक मीनिंग होता है renaissance का, that is rebirth and the revival of the classical, of the learnings of classical civilizations of Greece and Rome, और उसके साथ साथ नए डेवलपमेंट्स होना कुछ फील्ड्स में। तो ये मीनिंग याद रखिएगा। इसी मीनिंग को माइंड में रखते हुए हम आगे बढ़ते तो हमें चीज़ों को पता चलेगा कि किस तरह से ये हुआ। तो पहले ही आपको नोट्स में ये चीज़ मिलती है कि renaissance में आपको दो कीवर्ड्स यहाँ पे मिलते हैं मीनिंग में, that is Rebirth, रिवाइवल और उसके साथ साथ न्यू डेवलपमेंट्स। तो यहाँ Rebirth भी हुआ, रिवाइवल भी हुआ और नए नए डेवलपमेंट्स भी हुए, ये हमें देखने मिलता है। ये देखने मिलने के बाद चलिए थोड़ा सा बैकग्राउंड बना लेते हैं renaissance पढ़ने के पहले renaissance का। सो, उसके बाद जो next topic that is background of Renaissance. चलिए तो background of Renaissance को देख लेते हैं, कुछ बैकग्राउंड बना। किसी भी चीज़ को जानने के पहले उसका बैकग्राउंड आपके माइंड में होना चाहिए, ये चीज़ अच्छे से याद रखेगा। अब बैकग्राउंड में हमें जो चीज़ें देखनी है उसमें सबसे पहले आपको ये बता दूं कि एक टर्म आती है that is middle ages. मैं आपके साथ पिछले वीडियोस में मिडल एजेस करके ये टर्म को आपके साथ डिस्कस भी कर चुका हूँ। तो सबसे पहले मिडल एजेस किसको कहा जाता है, मैं आपको ये बता दूं कि सबसे पहले ग्रीस और जो रोम था इनका रूल चलता था, ग्रीस और रोम का रूल चलता था। इनके वक्त बहुत सारी लर्निंग्स थी, क्लासिकल सिविलाइजेशंस थे ग्रीस और रोम के, बहुत सारी लर्निंग्स थी। यहाँ से लेके तो इनका फिर से लर्निंग्स का रिडिस्कवरी होने तक का जो टाइम था, बाद में मैंने आपको बताया renaissance में उनका रिडिस्कवरी हुआ, यहाँ से यहाँ तक का जो टाइम था इस टाइम को कहा जाता है मिडल एजेस, जिसमें मैंने आपको बताया ये टाइम में फ्यूडल सिस्टम बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था, उसके साथ साथ चर्च का इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा चल रहा था। हमने पिछले वीडियोस में मिडल एजेस को पढ़ा और हमने ये भी देखा कि ये मिडल एजेस धीरे धीरे चेंज होने लगे। सो स्कॉलर्स जो थे फिफ्टीन सेंचुरी के डेवलप करते हैं मिडल एजेस, जैसे कि मैं आपको मिडल एजेस का मीनिंग बता चुका हूँ, वो कौन सा पीरियड था, तो fall of classical civilization, Greece और रोम और उसके रिडिस्कवरी होने तक के टाइम को मिडल एजेस कहा जाता है। मिडल एजेस को जैसे कि हमने पिछले वीडियो में देखा भी था, इसको डार्क एजेस भी कहा जाता है। ये बहुत ही बुरे, बहुत ही खतरनाक से एजेस थे जो हमें देखने मिल रहे हैं। उसके अलावा काफ़ी सारे इवेंट जो थे मिडल एजेस में, जैसे कि हम कह सकते हैं कि वो ट्वेल्थ सेंचुरी में शुरू हुए थे जिस कारण धीरे धीरे सोशल हो, पॉलिटिकल हो या इंटेलेक्चुअल रिवॉल्यूशंस देखने मिलते हैं। मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया भी था कि ट्रेड जब से शुरू हुआ तब से कहीं ना कहीं फ्यूडल सिस्टम भी धीरे धीरे गायब होने लगा, चर्च का इन्फ्लुएंस भी कम होने लगा, लोगों के सोशल वाली जो चीज़ें थी उसमें चेंजेस आने लगे, पॉलिटिकल वाले चेंजेस आने लगे या फिर इंटेलेक्चुअल रिवॉल्यूशंस होने लगे, कहीं ना कहीं नए नए विचार सामने आने लगे, नए नए थिंकिंग सामने आने लगे। तो इसमें हम ये कह सकते हैं कि रोमन कैथोलिक चर्च जो था ये इसकी इनेबिलिटी कह सकते हैं, यानी हम कह सकते हैं कि ये धीरे धीरे जो इन्फ्लुएंस दिखा रहा था, जो डोमिनेट कर रहा था हर चीज़ को, वो कहीं ना कहीं डाउन होते गया। और उसके साथ साथ city state, national groupings, monarchies बनने लगे। मैंने आपको बताया रूलर आने लगा, रूलर अपने आप को चर्च से कहीं ना कहीं अलग रखना चाह रहा था, चर्च से कहीं ना कहीं पावरफुल रखना चाह रहा था। ये सब चीज़ें भी हमने पिछले लेक्चर में देखी थी। नेशनल लैंग्वेजेस बढ़ने लगी और फ्यूडल स्ट्रक्चर जो था ये गायब होने लगा। यही बैकग्राउंड में हमें पता चलता है कि यही चीज़ों के कारण कहीं ना कहीं फ्यूडलिज्म को जगह मिली कि फ्यूडलिज्म आगे, सॉरी हम कहेंगे यही सब चीज़ों के कारण renaissance को जगह मिली। Renaissance जो था वो कहीं ना कहीं आगे जा सकता था। तो यहाँ पे हमें बैकग्राउंड भी क्लियर हो गया क्या था renaissance का, हमने मीनिंग भी देख लिया renaissance का। अब हम देखने वाले हैं Origin of Renaissance. Renaissance का ओरिजिन कैसे हुआ। अब जैसे मैंने आपको बताया बैकग्राउंड बन चुका था तो renaissance के लिए जगह क्लियर हो चुकी थी। अब renaissance जो था वो कभी भी अपनी जगह वहाँ पे बना सकता था, renaissance जो था वो कहीं भी अब आ सकता था। Renaissance जब कभी भी आ सकता था तो renaissance किस तरह से आता है ये देखा जाता है। ओरिजिन में हम सबसे पहले देखते हैं कि renaissance जो था वो कैसे शुरू हुआ। तो सबसे पहले रिडिस्कवर की गई कुछ चीज़ें। कौन से चीज़ों को रिडिस्कवर किया गया? तो जो ओल्ड स्क्रिप्चर्स थे उसको, जो पुराने पुराने चीज़ें थी, जैसे हम कहेंगे ग्रीस और रोम जो थे वो पहले कहीं ना कहीं पूरे यूरोप पे उनका डोमिनेंस था और वहाँ से काफ़ी सारी लर्निंग्स उनकी फेमस थी पूरे यूरोप में। धीरे धीरे ये चीज़ें गायब होने लगी। इन ओल्ड स्क्रिप्चर्स को फिर से रिडिस्कवर किया जाता है, but quickly evolved into the movement of new ideas in art, religion, literature, philosophy, science and politics, है ना। तो ये होने के अलावा मैंने आपको क्या बताया, renaissance में दो चीज़ें होती है, एक होता है रिवाइवल जिसको हम Rebirth भी कहते हैं, और दूसरा होता है नए नए डेवलपमेंट्स। तो नए नए आइडियाज भी इसमें आते हैं, art, religion, literature, philosophy, science, politics को लेके। पुरानी चीज़ें भी आती हैं, नए चीज़ें भी आने लगती है। और एज अ रिजल्ट क्या हुआ, चर्च का जो इन्फ्लुएंस था यूरोप के इंटेलेक्चुअल पे, पहले हर चीज़ के बारे में सोच सकता था चर्च ही, चर्च ही आपके पूरे डिसीजंस लेगा। तो ये जो चर्च अपना इन्फ्लुएंस दिखा रहा था, ये इन्फ्लुएंस कहीं ना कहीं यहाँ पे कम होते हुए दिख रहा था, है ना। The life या कहाँ पे इन्फ्लुएंस दिखा रहा था, तो मेनली इंटेलेक्चुअल वाले और कल्चरल लाइफ में। इंटेलेक्चुअल यानी जो थिंकिंग प्रोसेस होती है, जो थॉट्स होते हैं, जो भी हम कहेंगे कि जो विचार होते हैं वो और आपकी कल्चरल लाइफ, ये दो जगह पे चर्च का इन्फ्लुएंस जो था वो धीरे धीरे कम होने लगा और धीरे धीरे गायब होने लगा। चर्च जो था वो हमेशा बात करता था। चर्च किस चीज़ की बात करेगा? चर्च पहले बात करता था कि आपके मरने के बाद क्या होगा, बियॉन्ड डेथ वो बात करता था। चर्च कहता था कि आप अच्छे अच्छे रहिए, अच्छे अच्छे भगवान जो गॉड है उसको कहीं ना कहीं हम कहेंगे कि कन्फेस कीजिए, या फिर हमारी ये ये चीज़ें कन्फेस करना इज़ ओके, बट जो हम कहेंगे करप्ट प्रैक्टिसेस थी, रिचुअल्स थे, वो जो चर्च हमसे करा रहा था वो इसीलिए भी था कि बियॉन्ड डेथ जो है वो आपको तकलीफ ना जाए। चलिए आप जिंदा हो तो खुद को सर्वाइव कर लोगे, बट जब आप मर जाओगे तो आपका क्या होगा? चर्च इस तरह से हमें बता के कहीं ना कहीं बियॉन्ड डेथ जाने की कोशिश करता था। बट यहाँ पे renaissance के जो थिंकर थे ये क्या सोच रहे थे? ये कह रहे थे कि बियॉन्ड डेथ क्यों जाना है, हमें तो हम जिस लाइफ में उसको अच्छा बनाना है। तो हम ये कह सकते हैं कि renaissance फिलोसॉफर्स जो थे challenge the church and preached happiness on the earth. वो कहते थे मरने के बाद किसको पता कौन कहा जाता है, हम तो है इस अर्थ में और हम चाहेंगे कि हम अपने लाइफ को जो अभी हमें मिली है इस अर्थ पे उसे हम बेहतरीन बनाएं। यहाँ पे दूसरी बात आ जाती है ह्यूमनिज्म वाली। जो renaissance था उसमें मेन जो रोल प्ले कर रहा था वो था ह्यूमनिज्म। ह्यूमनिज्म क्या होता है? आपका मेन फोकस जो होता है जब वो ह्यूमन पे हो, डिवाइन पावर्स पे नहीं, डिविनिटी से निकल के आपका जब फोकस शिफ्ट हो जाता है ह्यूमनिज्म पे, यानी आप पहले क्या होगा कि भगवान ही, भगवान सब कुछ है, भगवान है, भगवान वो है, बाद में पता चल रहा है कि भगवान नहीं भाई, सब कुछ जो है वो ह्यूमन है, ह्यूमन बीइंग के लिए करना है, भगवान तो जहाँ है वहाँ है, नो डाउट, बट अगर देखा गया तो डिविनिटी में हम कह सकते हैं। अब डिविनिटी में भी ये कहा गया कि भगवान खुद भी एक इंसान ही था पहले। जीसस क्राइस्ट की जब पेंटिंग बनती है, मदर मेरी की पेंटिंग बनती है, तो उससे पता चलता है कि जीसस क्राइस्ट हो या मदर मेरी हो, हर एक व्यक्ति ह्यूमन ही थे। तो ये सब जब ह्यूमन थे तो हमारा मेन फोकस ह्यूमनिज्म पे रहना चाहिए, इंसानियत दिखाओ, क्यों भगवान के नाम पे लोगों को लूट रहे हो, ये सब चीजें यहाँ पे देखने मिलती है। तो humanism was fundamental to the Renaissance, it meant emphasising humanity about divinity, ये मेन यहाँ पे चीजें पता चलती हैं। Renaissance जो था, आ, हम कहेंगे कि came to represent a new way of thought that is humanistic and intellectual rather than superstitious. यही चीजें थी, जो भी अंधविश्वास थे, जो भी सुपरस्टिशंस थे, उनको छोड़ के renaissance हमेशा ये चाह रहा था कि हम ह्यूमनिस्टिक या इंटेलेक्चुअल बने। यहाँ पे लोग इंसान को लेके सोचे, इंसान को लेके इंसान की सोच बनाए, इंटेलेक्चुअल चीज़ों में जाए, ना कि वो अंध विश्वास वाली चीज़ें जो सुपरस्टिशियस चीज़ें होती है वो। ये बता दिया कि भगवान ऐसा है, ये बता दिया कि अर्थ स्क्वायर शेप में है, या फिर ऐसा बता दिया कि अर्थ के रोटे अराउंड पूरा जो सन होता है रिवॉल्व करता है, ऐसी सब चीज़ें आपको बता दिया। तो ये चीज़ें कोई काम की नहीं होगी, आपको ये चीज़ें प्रूव करना होगा। तो प्रूव करने के लिए आपको इंटेलेक्चुअल वाली चीज़ों पर जाना होगा। तो यही सब चीज़ें यहाँ पे कही जाती है। ये कही जाने के साथ साथ अब क्या होता था, पहले पहले जो लैंग्वेज यूज होती थी वो लैटिन हुआ करती थी। लैटिन लैंग्वेज का लोग यहाँ पे यूज करते थे। अब लैटिन लैंग्वेज जो थी वो सबको तो समझ में आती नहीं थी, इस कारण जो लोग लैटिन पढ़ते थे वो खुद को ग्रेट समझते थे और वो कहते थे, मेनली चर्च वो कहता था कि ऐसा ऐसा यहाँ लिखा है, बट हम कैसे समझेंगे कि वहाँ पे वो लिखा है, क्यों कैसे समझेंगे, क्योंकि हमको लैटिन तो पढ़ते आती नहीं है। तो मेन ये था कि नेटिव यूरोपियन लैंग्वेजेस का यहाँ पे कहीं ना कहीं आ, हम कहेंगे आगे आना बहुत ज़रूरी था। और यहाँ के जो थिंकर्स थे renaissance में, उन्होंने लैटिन के जगह पे लोकल जो लैंग्वेजेस थी उसको यूज़ करना शुरू किया, जिसको इजीली कॉमन मैन भी पढ़ सकते थे। अब हम भी इसको पढ़ सकते थे। इसको पढ़ने के कारण हमें काफ़ी सारी चीज़ें पता चलती थी कि अब तक हमें जो बताया जाता था वो गलत था, ऐसा कुछ नहीं है। ऐसे लोकल लैंग्वेजेस में हमें कहीं ना कहीं नॉलेज मिल रहा था। इस तरह से देखा गया तो इन सब के अगर हम एक करें तो इसका रिजल्ट यही था कि it aided language growth and as a result formation of national consciousness, है ना। तो यही मेन था कि हम ये कह सकते हैं कि नेशनलिटी क्या होती है, नेशनलिज्म क्या होता है। ऐसी फीलिंग्स हमारे अंदर क्यों आ रही थी, क्योंकि आज हमें एक लैंग्वेज मिल रही थी, हम समझ सकते थे, ऐसी लैंग्वेजेस हमारे सामने आ रही थी। तो हम ये कह सकते हैं कि इस तरह से लैंग्वेज का बहुत बड़ा रोल रहा है renaissance में। तो renaissance जो है वो कहीं ना कहीं उसका ओरिजिन इस तरह से होता है जो हमें यहाँ पे पता चलता है। तो अब तक हमने जो टॉपिक कवर कर लिया उसमें हमने बैकग्राउंड देख लिया, मीनिंग देख लिया और ओरिजिन भी देख लिया renaissance का। चलिए अब सबसे पहले आपको ये बता दूं कि renaissance की जो शुरुआत हुई वो Italy में हुई। Italy में हुई यहाँ renaissance की शुरुआत, ये मैं यहाँ पे बोलना चाहूँगा। और आपको पिछले वीडियो में मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि Italy में क्यों चेंजेस आ रहे थे, मॉडर्नाइजेशन Italy में क्यों चल रहा था। और आ, मुझे पता है आपके मन में ये जवाब मिल चुका है। तो आपके मन में जैसे ही जवाब आ जाए वैसे ही कमेंट सेक्शन में जाके टाइप कर दीजिए अपने जवाब को कि Italy में ही क्यों शुरू हो गया renaissance. अभी तो हम डिस्कस करेंगे, बट वीडियो देखते वक्त मुझे आप पे पूरा भरोसा है कि आप वीडियो देखते वक्त पॉज करके तुरंत कमेंट में लिख देंगे, ताकि आप उस चीज़ को माइंड में रख सको और आपका आंसर आप चेक करोगे जब मैं अभी बताऊंगा वो। तो यहाँ पे अगर आप आते हो तो Italy क्यों बर्थ प्लेस बनती है renaissance की, ये अब हमें देखना है। सबसे पहले Italy से renaissance की शुरुआत होती है। Renaissance की शुरुआत जो Italy में होती है वो कैसे, तो सबसे पहला आपको हिंट दे दूं वो है ट्रेड। जितना भी ट्रेड चलता था, मैं कहूँगा यूरोप से जो ट्रेड चलता था ईस्ट में, ईस्ट और यूरोप में जो ट्रेड चलता था, जैसे हमने पिछले वीडियो में ही देखा था, वो ट्रेड का सेंटर जो था वो Italy में थी। Italy के लोकेशन के कारण हर चीज़ ईस्ट से पहले Italy में आती थी, Italy से पूरे यूरोप में उसको बेचा जाता था, उसका व्यापार किया जाता था, जिस कारण हम कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट Italy में होने लगी। Italy में यहाँ पे डेवलपमेंट बहुत सारी देखने मिली, बहुत अच्छी अच्छी डेवलपमेंट्स देखने मिली। और डेवलपमेंट्स के साथ साथ हम यहाँ कह सकते हैं कि बहुत सारे ग्रीक और रोमन इंटेलेक्चुअल जो थे वो Italy में आने लगे। अब Italy में आने लगे अपने मैन्युस्क्रिप्ट्स लेके, अपनी जो भी चीज़ें उन्होंने लिखी थी उन सब चीज़ों को लेके। और दूसरी बात क्या हुई कि कॉन्स्टेंटिनोपल जो था वो यहाँ पे गिरने लगा। कॉन्स्टेंटिनोपल एक एम्पायर था जो कहीं ना कहीं रूल कर रहा था। एट प्रेजेंट डे जो इस्तानबुल नाम की जगह है वहाँ पे अगर आप वर्ल्ड मैप पे जाओ तो वर्ल्ड मैप पे आपको यहाँ पे इस्तानबुल देखने मिलता है। ये जो रीजन है इस्तानबुल एट प्रेजेंट इस्तानबुल, ये पहले यहाँ पे कॉन्स्टेंटिनोपल एम्पायर हुआ करता था। जैसे कॉन्स्टेंटिनोपल एम्पायर जो है ये ख़त्म होने लगा तो यहाँ के कुछ लोग Italy के ओर माइग्रेट कर गए। तो जो स्कॉलर्स थे वो Italy के तरफ आ जाते हैं। अब स्कॉलर्स Italy की तरफ आने के बाद क्या होने लगा, तो सबसे पहले 1453 में तो कॉन्स्टेंटिनोपल का फॉल हो गया। उसके बाद हम कह सकते हैं कि यहाँ पे हम कहेंगे कि बहुत नई नई जो स्कॉलर्स थे वो कहीं ना कहीं Italy की तरफ माइग्रेट करने लगे। This mark the start of, start of Italian Renaissance, और यहाँ से शुरू होता है इटालियन renaissance. अब ये अपने मैन्युस्क्रिप्ट्स लेके आए, अपने विचार लेके आए, और Italy जो था वहाँ पे ही क्यों, क्योंकि Italy में ग्रेट रोमन एम्पायर का Italy सेंटर हुआ करता था पहले। आपको पता है Italy जो है वहाँ पे रोमन एम्पायर का कहीं ना कहीं सेंटर होगा। पहले रोमन एम्पायर जो था वो पूरे लगभग बहुत सारे पार्ट पे यूरोप के कहीं ना कहीं अपना इन्फ्लुएंस दिखाता था, अपना डोमिनेशन दिखाता था, और Italy जो था उसका सेंटर था। इस कारण Italy में काफ़ी सारी चीज़ें, उनकी बची हुई चीज़ें या उनके लिटरेचर्स या उनके क्लासिकल लर्निंग्स वो कहीं ना कहीं Italy में रखी हुई थी। ये स्कॉलर्स Italy में आते और Italy में इन चीज़ों को ढूंढना शुरू कर देते और यहाँ से शुरू होती है डिस्कवरी, जो पुरानी चीज़ें थी रोमन एम्पायर की उसको ढूंढने की। अब पुरानी चीज़ों को ढूंढा जाएगा Italy में आके, इसीलिए हम कहेंगे Rebirth या फिर हम रिवाइवल होगा पुरानी चीज़ों का। अब ये जो भी लोग थे, हम कहेंगे कि riches amassed by Italy as a consequence of commerce with the East also contributed to start of Renaissance. ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। ईस्ट के साथ जो व्यापार चलता था यूरोप का, उसमें Italy एक मेन सेंटर था व्यापारियों का। तो जो भी लोग थे रिच क्लासेस या फिर मर्चेंट क्लासेस बहुत सारे थे Italy में, इसलिए Italy में अलाउ भी किया जा रहा था। Italy में फ्यूडल सिस्टम भी खत्म हो चुका था बहुत पहले ही, पिछले वीडियो में हमने देखा था। चर्च का इन्फ्लुएंस भी कम हो चुका था, स्कॉलर्स को जगह मिल रही थी, और ये जो रिच मर्चेंट्स हुआ करते थे ना Italy के, they supported painters and literature वाले जो भी लोग थे उनको, यानी हम कह सकते हैं कि जो पेंटर्स थे वो और लिटरेटियर्स जो थे उनको कहीं ना कहीं हम कहेंगे कि ये लोगों को यहाँ पे सपोर्ट मिल रहा था Italy में। रिच मर्चेंट उनको सपोर्ट कर रहे थे कि हाँ बनाइए पेंटिंग्स, और लिटरेटियर जो थे उनको यहाँ कहा जा रहा था कि आप जो है आप भी बनाइए अपने लिटरेचर लिखिए। तो हम कहेंगे पेंटर्स और लिटरेटियर्स, इन लोगों को कहीं ना कहीं Italy में अच्छी एक जगह मिल रही थी। ये मिलने के साथ साथ हम कहेंगे यहाँ से कल्चर और लिटरेचर बहुत आगे बढ़ने लगा, क्योंकि उनको सपोर्ट भी बहुत अच्छा मिला। तो बाद में हमें देखने मिलता है कि क्रूसेड्स और डिस्कवरी शुरू हो गई और far away countries introduce the Italians to the East, है ना। तो बहुत दूर दूर के जो देश थे वो कहीं ना कहीं ये देख रहे थे कि भाई Italy तक कैसा पहुंचा जा रहा है, यहाँ के लोग चाहेंगे और Italy देखेंगे कि यहाँ तक कैसा पहुंचा जाए, ताकि इनके बीच के ट्रेडिंग अच्छे हो सके। नए नए रास्ते, नए नए डिस्कवरीज हो रही थी कि पहुंचे। किसी को लग रहा था कि शिप के लिए मुझे कंपास ढूंढना पड़ेगा, तो कंपास का यहाँ पे कहीं ना कहीं डिस्कवरी इन्वेंशन हुआ, नए नए इन्वेंशन हुए रहे थे, नए नए रास्तों की डिस्कवरी हो रही थी।
इन चीज़ों के चलते बहुत सारी चीज़ें बदल रही थी। जो सिचुएशन थी वो चेंज होते जा रही थी और चेंज होते होते मैं कहूँगा कि लोगों के अंदर सेंस ऑफ एडवेंचर आ चुका था। लोगों को लग रहा था कि कुछ एडवेंचर करूँ, कोई नए रास्ते ढूंढूं। उसके अलावा हम कहेंगे heralding the start of Renaissance, और यहाँ से शुरू होता है renaissance की फिर से एक बार शुरुआत। तो हम देख रहे हैं Italy में ही शुरुआत कैसे हुई। धीरे धीरे देखा गया तो जो जॉनस गुटेनबर्ग थे उन्होंने printing press भी निकाल लिया। printing press बनने के बाद पहले जो लिटरेचर्स थे उनको तो हाथों से लिखा जाता था। printing press बनने के बाद चीज़ें प्रिंट होके आने लगी, बहुत सारी कॉपीज बनने लगी, लोगों के बीच में लिटरेचर पहुंचने लगा, लोग इस लिटरेचर को पढ़ के अपने विचार बदलने लगे और नई नई विचारधाराएं यहाँ पे आने लगे, जिसको हम कह सकते हैं renaissance. तो यहाँ पे हो सकता है renaissance जो है ये किस तरह से आगे बढ़ा ये हमें यहाँ पता चलता है, और उसके अलावा Italy ही क्यों बर्थ प्लेस बनता है renaissance का, ये भी हमें यहाँ पे टॉपिक पता चल जाता है। तो यहाँ पे हमने एक और टॉपिक को कवर कर लिया, that is Italy as a birth place of Renaissance. तो ये फोर्थ वाला टॉपिक भी हमारा कवर होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, that is factors impacting the Renaissance. अभी आपको देखना है कि कौन से ऐसे फैक्टर्स थे जिसके चलते renaissance जो है उसको वो इम्पैक्ट हो रहे, रहे थे कि renaissance को कहीं ना कहीं जगह मिले। ऐसे फैक्टर्स कौन से थे? तो इसमें हम देखते हैं downfall of Feudalism, downfall in influence of Church, geographical discoveries, invention of printing press, fall of Constantinople और New Trade Routes. तो यहाँ पे जब हम सबसे पहले आते हैं Downfall of Feudalism, तो इसके लिए आपको मेरा पिछला लेक्चर थोड़ा सा याद करना होगा। मुझे पता है कि आप लोगों ने मेरे पिछले पूरे लेक्चर्स देखे और आपको बहुत अच्छे से नॉलेज है कि फ्यूडलिज्म क्या होता है, बट मेरा काम है मैं आपको शॉर्ट में एक बार फिर से फ्यूडलिज्म क्या होता है ये बता दूं। ये जो फ्यूडलिज्म वाला सिस्टम था ये कहीं ना कहीं गिरने लगा। तो फ्यूडलिज्म जो है वो एक गवर्नमेंटल सिस्टम था, इसको रिवीजन की तरह पढ़ लीजिएगा फिर से एक बार। फ्यूडलिज्म को बहुत शॉर्ट में बताऊंगा, समराइज करके बताऊंगा और रिवीजन की तरह पढ़िएगा। Feudalism was a governmental system in which rulers distributed estates. आपको पता है एक किंग हुआ करता था, एक रूलर हुआ करता था, वो अपना जो भी हम कहेंगे जगह थी उसको कहीं ना कहीं स्टेट में बांटता था। इस स्टेट एक एक के हाथ में दिए जाते थे और उसके जगह पे वो जो लोग थे जिनको एस्टेट्स मिल रहे उनको जहाँ फ्यूडल लॉर्ड्स कहा जाता है, ये फ्यूडल लॉर्ड्स किंग को उस जमीन के बदले देते थे मिलिट्री सर्विस। अब military service in time of times of war कहीं ना कहीं किंग को मिलती थी। किंग ये सब जगह पे एक एक फ्यूडल लॉर्ड को रखता था। किंग जो होता है bestowed estates to the nobility है ना, उसके दरबार में जो भी लोग काम कर रहे हैं, जो भी उसके साथ काम कर रहे हैं, जो भी फ्यूडल लॉर्ड्स है, उन सबको वो बांट देता था अपनी स्टेट, जिसको कहा जाता था ड्यूक्स एंड अर्ल्स। हमने पिछले लेक्चर में इसका पूरा हायरार्की भी देखा था, तो आपको ड्यूक्स एंड अर्ल्स क्या होते हैं ये भी पता चल जाता है। अर्ल्स फिर डिवाइड कर देते थे अपने होल्डिंग्स को नीचे के और भी लॉर्ड्स में, जिनको बैरन्स कहते थे, ये भी आपको पता है। While the dukes and earls जो है वो डायरेक्टली अकाउंटेबल थे मोनार्क को, ये भी आपको ये चीज़ें सब आइडिया है कि मोनार्क को डायरेक्ट बात करेंगे तो ड्यूक्स और अर्ल्स करेंगे। जो भी किंग होगा वो डायरेक्टली तो बात नहीं करेगा, हम कहेंगे बैरन से या फिर अपने सोल्जर्स से, ये किंग जो था ये कांटेक्ट करेगा कहीं ना कहीं ड्यूक्स और अर्ल्स को, है ना। किंग, किंग के नीचे आते थे dukes and earls, king will contact duke and earl, duke and earls के नीचे होते थे बैरन्स, बैरन्स के पास होते थे नाइट्स, यानी हम कहेंगे इनके पास होते थे कुछ सिपाही। फिर बैरन सिपाही को ऑर्डर देते थे कि चलो लड़ो, तो किंग बोलेगा किसको, ड्यूक्स एंड अर्ल्स को, ड्यूक्स एंड अर्ल्स देंगे ऑर्डर बैरन्स को, बैरन्स से निकलेंगे फिर नाइट्स, और नाइट्स फिर कहेंगे किंग। तो नाइट्स जो थे वो सबसे लोअर पार्ट को पार्ट बनाते थे जो भी फ्यूडल लॉर्ड सिस्टम था, यानी सबसे लोअर लॉर्ड जो थे वो नाइट्स हुआ करते थे। इनके नीचे फिर पीजेंट्स थे। ये सब चीज़ें आपको बताया। तो फ्यूडल लॉर्ड जो है did not develop their holding, है ना। वो क्या करता था कि पीजेंट्स को बोलता था आप यहाँ पे खेती कीजिए, मेरे मुझे हमारे जो एस्टेट है इसके लिए जितना हो सके उतना बनाइए और हम हमारे खाने जितनी चीज़ें यहाँ प्रोड्यूस करेंगे। पीजेंट्स को ना फ्री किया जाता था ना उसको बहुत ज़्यादा हम कहेंगे फ्रीडम थे पीजेंट्स को इधर उधर जाने के। जैसे कि आपने देखा पीजेंट्स भी कुछ टाइप के थे, है ना। तो जिन लोगों ने फ्यूडलिज्म वाला वीडियो नहीं देखा होगा ना वो उसे अभी देख ले। देखिए यहाँ पे कहीं ना कहीं उसकी लिंक आ रही है, तो यहाँ जो आपको लिंक देखने मिल रही है ना, इस लिंक पे क्लिक कीजिए और वो फ्यूडलिज्म वाला वीडियो बहुत अच्छे से देख लीजिए ताकि आपको ये चीज़ें और भी ज़्यादा क्लियर हो जाए। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे कोई डेवलपमेंट नहीं हो रहा था फ्यूडल सिस्टम में। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि societal system hampered, social mobility and advancement, है ना, कोई एडवांसमेंट नहीं, कोई डेवलपमेंट नहीं, और सोसाइटी भी कहीं ना कहीं चेंज नहीं हो रही थी, सोशल मोबिलिटी भी नहीं हो रही थी, यहाँ से वहाँ भी लोग नहीं जा पा रहे थे। धीरे धीरे फ्यूडलिज्म कोलैप्स हो गया। थर्टीन टू फोर्टीन सेंचुरी में फ्यूडलिज्म कोलैप्स होने लगा और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि फ्री थॉट्स और यहाँ पे स्प्रेड ऑफ न्यू नॉलेज होने लगा, नया नया नॉलेज लोगों में आने लगा और कहीं ना कहीं नए नए थॉट्स, फ्री थॉट्स लोगों को सोचने के लिए फ्रीडम मिलने लगा। तो ये जो वीडियो आप देखोगे फ्यूडलिज्म का, उसमें मैंने ये भी डिस्कस किया आपके साथ कि फ्यूडलिज्म किस तरह से धीरे धीरे डिक्लाइन होने लगा, ये भी मैंने आपको बताया। फ्रीडम फ्यूडलिज्म ग्रो कैसे हुआ ये भी मैंने बताया। पहले दो लेक्चर्स अच्छे से देखना है आपको, ठीक है। दूसरे लेक्चर की भी यहाँ पे लिंक आ रही है, तो फ्यूडलिज्म वाला भी देखिएगा और सेकंड जो लेक्चर है वो भी देखिएगा, जिसमें मैंने मॉडर्न ईरा की जो शुरुआत होती है उसमें आपको बताया कि फ्यूडलिज्म कैसे डिक्लाइन होता है, मॉडर्न ईरा कैसे स्टार्ट होता है। तो ये था Downfall of Feudalism. फ्यूडलिज्म खत्म होने लगा और नए नए विचार सामने आने लगे। दूसरा जो कारण बनता है वो बनता है downfall of influence of church. Church का इन्फ्लुएंस कम होने लगा। मिडिवल पीरियड में आप देख रहे हैं कि चर्च ये सबसे डोमिनेंट इंस्टीट्यूशन था। चर्च जो कहता था वही लोगों को करना पड़ता था। इवन किंग के बराबरी, किंग के बराबरी में एक टाइम पे चर्च आ गया और बाद में किंग के ऊपर पहुंच गया। किंग के डिसीजंस भी कहीं ना कहीं डिपेंड करते थे चर्च पे। लोग जो थे उनको चर्च के हर बिलीफ और प्रिंसिपल को कहीं ना कहीं मानना पड़ता था। जैसे हमने पहले लेक्चर में देखा था कि चर्च के जो एविल्स थे, चर्च की जो बुराइयां थी वो कितनी थी, लोगों को क्या-क्या फेस नहीं कर पा रहा था चर्च के कारण, और पीपल जो थे उनको खुद के बारे में विचार करने का, थिंक सोचने का कोई यहाँ पे फ्रीडम नहीं था। लोग खुद से कुछ भी विचार नहीं कर सकते थे, थॉट्स यहाँ पे लोगों के कुछ भी नहीं थे, चर्च जो बोलेगा वही आपको करना पड़ता था।
धीरे धीरे बहुत सारे however a number of researcher began rejecting that medieval beliefs, है ना, तो ये पुराने बिलीफ्स को रिजेक्ट करना शुरू किया और उन्होंने चर्च के अथॉरिटी को भी चैलेंज करना शुरू किया। हमने देखा भी था पिछले बार काफ़ी सारे लोग इसको कहीं ना कहीं चैलेंज कर रहे थे चर्च के अथॉरिटी को, उनको कहीं ना कहीं सज़ा भी सुनाई जा रही थी। चलिए सज़ा सुनाई भी जा रही थी, बट ये तो बहुत अच्छी बात थी कि हम ये देख सकते हैं कि चर्च के अलग जाके भी लोग अपनी सोच दिखा पा रहे थे। हमने मॉडर्न जो टाइम्स था उसमें देखा सेकेंड लेक्चर में, तो that was very different time, ये हम यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे डाउनफॉल जो हुआ चर्च का, उससे भी कहीं ना कहीं नए विचारधाराएं आने लगी, पुराने चीज़ें और रिवाइव होने लगी, न्यू डेवलपमेंट्स होने लगे, जिसको हम renaissance कहते हैं। उसके बाद जो तीसरी चीज़ थी वो थी Geographical Discovery. बहुत सारे इन्वेंशंस हुए, ब्रेक थ्रू हुए साइंस में और टेक्नोलॉजी में, ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा हुई। साइंस एंड टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा सामने आने लगा। जब साइंस और टेक्नोलॉजी आती है तो अंधविश्वास वाली जो चीज़ें होती है वो कम होने लगती है, क्योंकि साइंस एंड टेक्नोलॉजी जो होती है वो विश्वास करता है रिसर्च पे। कोई भी चीज़ें जिस पे रिसर्च नहीं हुआ उसको साइंस सही नहीं मानेगा। तो इन्वेंशंस बहुत ज़्यादा होने लगे। गैलीलियो जो थे उन्होंने टेलीस्कोप बना दिया, उन्होंने ये भी बता दिया कि स्टार्स और प्लैनेट्स किस तरह से मोशन में हैं। उन्होंने ये चीज़ें प्रूव कर दी कि प्लैनेट्स जो है ये सन के अराउंड रिवॉल्व होते हैं, उसी में से एक अर्थ भी है। तो आप ऐसा मत कहिए कि अर्थ के अराउंड सन रिवॉल्व हो रहा है, अर्थ ही सब कुछ है। No, earth is not everything. Solar system के लिए सबसे इंपॉर्टेंट तो सन है। गैलीलियो ने चीज़ें दिखा दी। कॉपरनिकस जो थे उन्होंने ये भी दिखा दिया कि अर्थ जो होती है it revolves around the sun, not the other way around, है ना। तो उन्होंने यही दिखाया। चर्च क्या कहता था कि जो अर्थ होती है ना इसके अराउंड सन घूमता है, क्योंकि अर्थ जो है ये भगवान की है और भगवान के लोग हम हैं, तो हमें बताइए कि क्या है क्या नहीं, प्रॉब्लम हम ही सॉल्व कर सकते हैं। तो अर्थ तो ये सन से भी महान है, ऐसा यहाँ पे पहले बताया जाता था। इन लोगों ने प्रूव किया कि ऐसा कुछ नहीं है। जो भी सबसे मेन हम कहेंगे सोलर सिस्टम का एक मेन कुछ होगा तो वो सन है, है ना। तो सन के ऊपर ही पूरा हमारा सोलर सिस्टम डिपेंड है। तो ये जो फाइंडिंग थी इससे जो लोगों के पर्सपेक्टिव थे वो कहीं ना कहीं बड़े होने लगे and put a stop to the old ideas, practices that the church had imposed on them. तो यही सब चीज़ें हैं कि चर्च जो भी उनको बोलता था वो चीज़ों में कहीं ना कहीं बदलाव आने लगे और नई नई फाइंडिंग सामने आने लगी। इस तरह से Geographical Discovery ने भी काफ़ी हेल्प यहाँ पे की थी। अगला जो होता है वो है printing press का आ जाना। पंद्रहवें सदी की बात है, फिफ्टीन सेंचुरी की बात है, जो जॉनस गुटेनबर्ग थे, he created the printing press. अब हम जॉनस गुटेनबर्ग को आपको दिखाता हूँ, देखेंगे आप यहाँ पिक्चर में उन्हें। तो आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ये जो आपको देखने मिले जॉनस गुटेनबर्ग है, और इस तरह से उन्होंने यहाँ पे कहीं ना कहीं printing press की शुरुआत की। उसके पहले तो सब चीज़ें हाथ से लिखनी पड़ती थी। अब बहुत बड़ी एक इन्वेंशन थी printing press की, तो printing press यहाँ पे बनाई जाती है। This aided the production of several works, है ना। तो और बहुत सारे ट्रांसलेशन होने लगे बाइबल के। पहले का ज़माना सोचिए जब printing press नहीं थी, तब लोगों को कुछ भी करने के पहले कोई भी पब्लिश करना है किताब तो उनको हाथ से लिख के पब्लिश करनी पड़ती थी।
अगर 10 कॉपीज पब्लिश करनी है तो 10 कॉपीज हाथ से लिखनी पड़ती थी। इस कारण क्या होता था कि बहुत लिमिटेड कॉपीज अवेलेबल होती थी और वो बहुत लिमिटेड जगह पे होती थी, बहुत लिमिटेड लोग पढ़ सकते थे। अब ये लिमिट जो थी ये खत्म होने लगी जब printing press बनने लगी। बाइबल को बहुत सारे लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट किया गया और ट्रांसलेट करके इन चीज़ों को लोगों तक पहुंचाया गया। जो लोग थे they began to challenge the church authority. उन्होंने बोला कि आप तो हमें ये सब चीज़ें बता देते बाइबल के बारे में, और ये सब चीज़ें तो ऐसी कोई लिखी नहीं है बाइबल में, बाइबल में तो सभी अच्छी चीज़ें लिखी हुई है, तो आप हमें गलत बताते थे। तो चर्च की अथॉरिटी को लोगों ने चैलेंज करना शुरू कर दिया और एक्सपांशन होने लगा स्पिरिट ऑफ साइंटिफिक इंक्वायरी। लोग यहाँ सोचने लगे कि हर चीज़ को साइंटिफिकली सोचना जरूरी होता है, किसी भी चीज़ पे आंख बंद करके विश्वास करना ठीक नहीं होगा। यहाँ पे हम कहेंगे कि सुपरस्टिशियस जो चीज़ है उसको छोड़ना होगा और उनको हर चीज़ को साइंटिफिकली देखना होगा, उसके पीछे का साइंस जानना होगा। लोगों ने ये चीज़ शुरू कर दी, लोगों को नॉलेज मिलने लगा just because of printing press. इसीलिए इनका बहुत बड़ा योगदान है। जो जॉनस गुटेनबर्ग थे, इन्होंने printing press जो बनाई थी, इसका बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है लोगों तक नई विचारधाराएं आने का। उसके बाद जब हम आगे बढ़ते तो कॉन्स्टेंटिनोपल जो था ये गिरने लगा। ओटोमन टर्क्स जो थे दे कॉन्कर्ड कॉन्स्टेंटिनोपल। पहले वहां पे क्या होता था, कॉन्स्टेंटिनोपल जो था उस पे जो भी एम्पायर रूल कर रहे थे वहां पे ओटोमन टर्क्स आने लगे। तो कॉन्स्टेंटिनोपल मैंने आपको बताया आज के डेट का इस्तानबुल। 1453 में कहीं ना कहीं सी यानी कॉमन ईरा, कॉमन ईरा जो था उसमें जो ओटोमन टर्क्स थे 1453 में, यानी एडी का टाइम पकड़ लीजिए, एनो डोमिनी का, उसमें कॉन्स्टेंटिनोपल कॉन्कर हो जाता है। यहाँ होने के बाद many Greek professors in Constantinople escape to Italy. इस कारण क्या हो गया कि ये लोग Italy में भाग गए। बहुत सारे बड़े बड़े प्रोफेसर्स जो थे, ग्रीक प्रोफेसर जो कॉन्स्टेंटिनोपल में हुआ करते थे, वो Italy की तरफ आने लगे और बाकी यूरोपियन नेशन में आ गए। ये आने के कारण उनको तो बहुत सारा नॉलेज था, वो वैल्यूएबल जो नॉलेज या मैन्युस्क्रिप्ट्स थी उन्होंने अपने हाथ से लिखी हुई जो भी किताबें थी उसको लेके आ गए वो। अब वो लेके आ गए रोम और ग्रीक वाली जो एम्पायर्स की किताबें थी वो, उस कारण ग्रीक कल्चर जो था आपको पता है उसका सेंटर जो था वो रोम था। और रोम कहाँ पे आता है आप अच्छे से जानते हो, रोम ये Italy में आता है। अब Italy में ही रोम था और रोम जो था वहाँ पे ग्रीक कल्चर तो बहुत ज़्यादा था, Italy तो ये सेंटर था, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। लोग जो थे वो ग्रीक और रोमन फिलोसॉफी पढ़ने लगे। जब उन्होंने पढ़ा, फिलोसॉफी पढ़ा, साइंस पढ़ा, आर्ट पढ़ा, रोम लिटरेचर पढ़े, ये सब चीज़ों को पढ़ने के साथ साथ renaissance की शुरुआत होने लगी। रिवाइवल हुआ ना पुरानी चीज़ों का, Rebirth हुआ ना, तो रिवाइवल और Rebirth इन्हीं कारण हुआ था कि ओटोमन टर्क आ गया और जो प्रोफेसर्स थे वो Italy में एस्केप कर गए, क्योंकि उनका सेंटर जो ग्रीक में एक्सपर्ट थे उनके लिए, ग्रीस ग्रीक के लैंग्वेज में या फिर रोम के लिए इसमें एक्सपर्ट थे उन लोगों के लिए कहीं ना कहीं जगह तो Italy में ही थी, क्योंकि Italy से ही जुड़ी हुई चीज़ें थी, इसलिए वो आ जाते हैं Italy में। Italy का कैपिटल है रोम, आपको ये चीज़ें अभी पता ही है।
कॉन्स्टेंटिनोपल गिरना ये भी बहुत बड़ा एक कारण बन जाता है कि renaissance आगे बढ़ पाया। अगला है कि नए नए ट्रेड रूट्स मिल गए, New Trade Routes यहाँ मिलने लगे। पोर्चुगल और फ्रेंच, पोर्चुगल और स्पेन जो था, यानी पोर्चुगीज लोग और स्पेनिश लोग जो थे वो की प्लेयर्स थे, वो Geographical Discoveries करने लगे। अब Geographical Discoveries वो कर रहे थे जिसके चलते वो नए रूट्स ढूंढ रहे थे। जैसे आप देखोगे तो जो टर्क थे उन्होंने कॉन्स्टेंटिनोपल को सीज कर लिया था, ओटोमन एम्पायर कॉन्स्टेंटिनोपल पे आके रूल करने लगा था, जिस कारण जो लैंड रूट थे वेस्ट और ईस्ट के बीच के वो बंद हो गए, क्योंकि अब ओटोमन एम्पायर जो था वो कहीं ना कहीं अलाउ नहीं कर रहा था या कुछ यहाँ पे प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा था या ज़्यादा वहाँ पे चार्जेस ले रहा था वहाँ से गुजरने के लिए, आप जो भी करोगे उसके लिए। आप यहाँ पे देख रहे हो अगर आपको यहाँ से यहाँ पहुँचना है तो आपको यहाँ से गुजरना पड़ेगा। तो ये जो जगह थी ओटोमन टर्क्स के पास चले गए, तो अब आप लैंड रूट से तो जा नहीं सकते थे। अब लैंड रूट से आप नहीं जब जा पा रहे तो आपको नए रूट्स ढूंढना पड़ेगा। नए रूट्स ढूँढने की इन्होंने शुरुआत की और इन्होंने जो शुरुआत की वो सी रूट्स इन्होंने ढूंढ के निकाले। तो यहाँ पे आप देख सकते थे कि वहाँ पे जो नए रूट्स मिलने लगे as a result European trader ये देख रहे थे कि कॉन्स्टेंटिनोपल जो है, जो आज ओटोमन टर्क्स के पास है, जो हमें कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स बैरियर बना है हमारे ट्रेड के बीच में, तो हमें कहीं ना कहीं तो आपको आखिरकार पता ही है necessity is the mother of invention. यहाँ पे नेसेसिटी थी ट्रेड करने की, ट्रेड करने के लिए नेसेसरी था कि नए रूट्स ढूंढे और इन लोगों ने नए रूट्स ढूंढ ले और मैरीटाइम रूट्स मिले, समुंदर के रास्ते मिले एशिया और अफ्रीका जाने के लिए। केप ऑफ गुड होप जो था वहाँ पे बार्थोलोम्यू डियाज जो थे वो केप ऑफ गुड होप पहुँच गए। केप ऑफ गुड होप की बात करें तो हमने जैसे मॉडर्न इंडिया के हिस्ट्री में देखा भी था, जब इंडिया को उन्होंने डिस्कवर किया था थ्रू हम कहेंगे सी रूट, तो सबसे पहले जो वो लोग आए थे इंडिया ढूँढने तो वहाँ पे वो उनको जो जगह मिली थी वो केप ऑफ गुड होप थी। केप ऑफ गुड होप तक तक तो बार्थोलोम्यू जो डियाज थे वो तो पहुँच गए, बट वास्को द गामा भी वहाँ से होते हुए इंडिया में पहुँच गए। आपको मैं यहाँ पे उनका ट्रेड रूट भी बताता हूँ, यहाँ पे देखेंगे इस मैप में आप। अब देखिए आप इस मैप में देख सकते हैं, यहाँ से देखिए पोर्चुगल से ये लोग निकलते हैं, निकलने के बाद इस तरह से वो आते हैं, इस तरह से आने के बाद ये डियाज ऐसे आए, ऐसे आए, ऐसे आए और वो यहाँ तक पहुंचे भी थे। यहाँ से वो अफ्रीका भी जाते हैं और ये सब चीज़ें ढूंढते। जो वास्को द गामा थे वो इस रूट से निकलते हैं ऐसे। वास्को द गामा यहाँ से पहुंचते हैं केप ऑफ गुड होप पे। केप ऑफ गुड होप से वो यहाँ से होते हुए इंडिया के कैलिकट में पहुंच जाते हैं। यानी आप देख रहे हैं कि इन्होंने समुंदर के रास्ते ढूंढे थे। अभी इनको यहाँ पे कॉन्स्टेंटिनोपल जाने की जरूरत नहीं थी, अब वो समुंदर के रास्ते से इंडिया में ट्रेड कर सकते थे। बहुत पॉजिटिव चीज़ थी इन लोगों के लिए कि उन्होंने नए ट्रेड रूट्स को यहाँ ढूंढ के निकाला था। 1492 में हम कहेंगे कि वास्को कोलंबस जो होते हैं वो अमेरिका को ढूंढ लेते हैं और 1498 में वास्को द गामा जो थे वो कैलिकट में आके पहुंच गए और वहां पे उनको समुंदर का रास्ता मिल गया था। तो नाइन, 1492 कोलंबस ने अमेरिका ढूंढा, 1498 वास्को द गामा ने कैलिकट इंडिया ढूंढा। ये ढूंढने के बाद फे-, फर्डिनेंड मैगेलन जो थे वो पूरे वर्ल्ड को घूम के आते हैं पानी के रास्ते और उनको पता चलता है कि अर्थ गोल है, आप पानी के रास्ते से किसी भी जगह पे आप पहुंच सकते हो जो कोस्टल रीजन है वहां पे, ये यहाँ पता चला। सो ये जो डिस्कवरी थी नए नए मैरीटाइम चैनल्स के, नए नए रास्तों की, यहाँ से सिर्फ ट्रेड ही नहीं बढ़ा तो but also fostered the adventurous attitudes, है ना, और लोगों को एडवेंचरस एटीट्यूड आने लगा कि चलो हम नया कुछ ढूंढते हैं, एडवेंचर करते हैं, नई चीज़ों को ढूंढेंगे, ये सब चीज़ें लोगों के मन में यहाँ पे रहने लगी। तो नए ट्रेड रूट्स यहाँ पे हमको मिलने लगे। तो यहाँ पे हमने जितनी चीज़ें देखी ये थी फैक्टर्स जिससे, अ, renaissance जो था इसका कहीं ना कहीं राइज हुआ। यहाँ पे आप आराम से देख सकते हैं कि हमने देखा फ्यूडलिज्म का चले जाना, या फिर चर्च का इन्फ्लुएंस खत्म होना, या फिर Geographical Discoveries होना, इन्वेंट, इन्वेंशन होना printing press का, कॉन्स्टेंटिनोपल का गिरना या नए ट्रेड रूट्स आना, ये सब कारण बनते हैं कि Renaissance जो था ये कहीं ना कहीं आ सका। अब renaissance आ चुका था, लोगों के विचार बदल चुके थे, तो जो चीज़ें बदली तो उस renaissance के फीचर और इंपॉर्टेंस क्या थे ये हमें देखना है। इसमें हम यहाँ पर rebirth and rediscovery, revival of classical language, Renaissance and painting, Renaissance sculpture, Renaissance and science, astronomy, medical sciences, mathematics, इतनी चीज़ों को पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं फीचर्स में जो पहला फीचर है वो, तो पहला फीचर जो हमें यहाँ पे देखने मिल रहा है उसमें हम ये देख सकते हैं कि Rebirth और Rediscovery होने लगी। अब ये जो Rebirth और Rediscovery थी तो मैंने आपको ये बताया renaissance एक फ्रेंच टर्म है, that means Rebirth, है ना। इसका मीनिंग यही था कि पुरानी चीज़ें वापस आने लगी, इसका रिवाइवल होने लगा, जैसे मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता चुका हूँ। It alludes to an era of European civilization when classical learning and wisdoms were revived. ये चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ, पुरानी चीज़ें वापस आने लगी और क्लासिकल जो भी लर्निंग्स थी हम कहेंगे ग्रीस की और रोम की, वो वापस आने लगी। तो हम एक फीचर में कह सकते हैं Rebirth and Rediscovery, ये तो पहला फीचर था ही renaissance का। दूसरा जो था वो क्लासिकल लिटरेचर का रिवाइवल होने लगा। अब देखिए आपको सबसे पहले ये बता देता हूँ कि मोस्ट इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन जो renaissance का रहा है वो यही रहा है कि, अ, ग्रीक और जो लैटिन लिटरेचर था उनको कहीं ना कहीं रिवाइव किया गया। उनको सबसे पहले जो रिवाइवल हुआ उसमें उनको ट्रांसलेट भी किया, लोगों तक पहुंचाया भी, आज लोग भी पढ़ सकते थे, ये सब चीज़ें हुई। यहाँ काफ़ी सारी लैंग्वेजेस में उसको लिखा गया और सेवरल हम कहेंगे with this extensive understanding of several language जो पेट्रार्क थे was the pioneer in this attempt, है ना। सबसे पहले अगर पेट्रार्क जो थे वो जो 1304 से 1374 के टाइम में तक रहे हैं, वो पेट्रार्क जो थे वो काफ़ी सारे नॉलेज रखते थे लैंग्वेज का। उन्होंने क्या किया, बहुत सारे पुरानी जो मैन्युस्क्रिप्ट्स थे उसको जमा किया, जो कि ज़्यादातर लैटिन में लिखे रहेंगे, ग्रीक में लिखे रहेंगे। इनको ये सभी लैंग्वेजेस आती थी, जैसे कि प्लेटो हो गए, एरिस्टोटल हो गए, इनके वर्क्स हो गए जो पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में क्या बोलते हैं, सोशल सोसाइटी के बारे में क्या बोलते हैं, ये चीज़ें पहले नॉर्मल लोग नहीं पढ़ पाते थे। इन्होंने क्या किया पेट्रार्क ने, जो पुरानी चीज़ें थी प्लेटो की हो, एरिस्टोटल की हो, इन सब चीज़ों को एक जगह पे लाया। और बैकोचियो जो थे, बैकोकेशियो, ये व्यक्ति जो थे ये फॉलोअर थे, है ना, क्लासिकल स्टडीज़ के इनके, तो ये चीज़ों सब इन्होंने बदली। और बोकाकैशियो जो थे वो कहीं ना कहीं हम कहेंगे कि वो भी कहीं ना कहीं, अ, एक इन चीज़ों में थे, क्लासिकल स्टडीज़ में एक्सपर्ट हुआ करते थे। उन्होंने सपोर्ट करना शुरू किया इन चीज़ों को। और बहुत सारे ग्रीक स्कॉलर्स जो थे जो कॉन्स्टेंटिनोपल से आए थे, they popularised ancient Greek literature in Florence. Florence नाम की जो जगह है Italy में, वहाँ पे और भी पॉपुलर किया गया इन चीज़ों को। मैनुअल क्रिसोलोरस जो थे, ये जो व्यक्ति थे ये भी इन सब में से एक थे जो क्लासिकल लिटरेचर को रिवाइव कर रहे थे। और एरास्मस जो थे, एरास्मस को तो हम बहुत सारे लोग जानते भी होंगे, उनको वो तो भूलने जैसे है ही नहीं। 1463 से 1536 के बीच में रहे। एंड हिज कंट्रीब्यूशन क्या थे to the correction and editing of Latin writings, है ना, जो भी चीज़ों में लैटिन में जो गलतियां थी उसको कहीं ना कहीं सुधारने का काम, उनको एडिट करने का काम इनका बहुत बड़ा रहा है। एरास्मस जो थे उन्होंने पूरा एडिट किया है न्यू टेस्टामेंट्स इन ग्रीक। अब न्यू टेस्टामेंट जो थे उसको उन्होंने एडिट किया ग्रीक में, और जो ग्रीक में हुआ करते थे उनको पूरी तरह से अच्छे से एडिट करते हैं जो भी हम कहेंगे एरास्मस थे वो। अब ये जो न्यू टेस्टामेंट्स थे, ये न्यू टेस्टामेंट होते क्या है, जैसे कि आपको पता है न्यू टेस्टामेंट जो थे ये बाइबल से जुड़ी हुई चीज़ें थी, जो बाइबल को समझने में आपकी हेल्प करती है वो टेस्टामेंट्स होते हैं। उसको पहले पढ़ नहीं पाते थे लोग, ग्रीक में थी। अब ग्रीक से लोगों को उस लैंग्वेज में जिसमें समझ में आता है उसमें उसको एडिट करके लिखना पड़ता है। तो ये सब चीज़ें एरास्मस ने की, और आज न्यू टेस्टामेंट जो बाइबल से जुड़ी हुई चीज़ें थी वो लोग पढ़ने लगे। तो आज बाइबल की इंफॉर्मेशन सिर्फ चर्च नहीं तो बाकी जो लोग थे उनको भी आ चुकी थी, क्योंकि बहुत सारे क्लासिकल लिटरेचर को रिवाइव किया गया और बेसिक जो लैंग्वेजेस थी उसमें। उसके बाद अगला रोल अगर हम देखेंगे तो जर्मनी में जॉन गुटेनबर्ग ने तो printing press बना दी, जिसके कारण renaissance का जो लिटरेचर था इसमें बहुत सारी चीज़ें आने लगी। अब प्रिंटेड चीज़ें थी, चीज़ें ट्रांसलेट हो रही थी, हाथ से लिखने की जरूरत नहीं थी, printing press थी। जो बाइबल था, his first book was released, है ना, तो जॉन गुटेनबर्ग ने सबसे पहले बाइबल को रिलीज किया ताकि लोगों को पता चल सके कि असलियत क्या है। बाइबल लोगों के बीच में आने लगी। विलियम कैक्सटॉन जो थे उन्होंने printing press इंग्लैंड में इसी तरह से बना दी, जॉन गुटेनबर्ग ने जिस तरह से बनाई थी। इंग्लैंड में भी ये चीजें होने लगी। बहुत सारी printing press यहाँ पे पूरे यूरोप में बनने लगी, जिस कारण renaissance की मूवमेंट पूरे यूरोप में फैलने लगी। आखिर किताबें ही आपको नया नया नॉलेज देती है, किताबें ही आपको कुछ ना कुछ पढ़ाती है, और ये चीज़ें होने के कारण ये जो किताबें थी ये सस्ते में भी बिकने लगी, लोगों के अवेयरनेस बढ़ने लगे, क्योंकि आज किताबों को लोग सस्ते में खरीद सकते थे, कम प्राइजेस में खरीद सकते थे, और ये कम प्राइजेस में खरीद के लोग अपना नॉलेज ईजिली बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि रिवाइवल क्लासिकल लिटरेचर का कितने अच्छी तरीके से यहाँ पे हुआ। ये होने के अलावा पेंटिंग्स, पेंटिंग्स का तो इंपॉर्टेंस बहुत बड़ा था। इस टाइम पे renaissance के जो आर्टिस्ट थे उन्होंने मास्टरपीस बना दिया आर्ट के। अब तक जो पेंटिंग थी वो भगवान के लिए और यही सब चीज़ों के लिए बनती थी। अभी जो पेंटिंग्स थी वहाँ पे मास्टरपीस बनने लगे, यहाँ पे इंसानों की पेंटिंग्स बनाने लगे, यहाँ पे रियलिटी वाली पेंटिंग्स बनाने लगे, और पेंटिंग्स के थ्रू लोगों को मैसेजेस मिलने लगे। पेंटिंग्स में सबसे पहला नाम leonardo da vinci का आता है। leonardo da vinci का नाम अगर देखें तो हम कहेंगे कि one of the most diverse individual of this of his day, ये हम कह सकते हैं। आर्टिस्ट, पोएट, म्यूजिशियन, इंजीनियर सब कुछ थे leonardo da vinci. Leonardo da Vinci जो थे वो कहीं ना कहीं मैन ऑफ Renaissance भी उनको कहा जाता है। अब यहाँ पे मैं आपको उनके कुछ पेंटिंग्स दिखाता हूँ, आप यहाँ पे देख पाओगे। ये थे, ये जो फर्स्ट आपको दिख रहा है ये थे leonardo da vinci. यहाँ पे द लास्ट सपर जो है ये उनकी बहुत फेमस पेंटिंग है और मोनालिसा वाली पेंटिंग। इन दो पेंटिंग्स के लिए ये leonardo da vinci साहब बहुत ज़्यादा माने जाते हैं। leonardo da vinci के आप पेंटिंग्स को देख रहे हैं जिसमें आप जीसस क्राइस्ट और मदर मेरी और बाकी नॉर्मल लोगों के साथ बैठे हुए हैं, और भगवान जिनको कहा जा रहा है वो भगवान तो है, बट वो भी ह्यूमन के तरह ही, हम लोगों के तरह ही। ये मैसेज यहाँ से पहुँच रहा था लोगों तक। leonardo da vinci, leonardo da vinci जो थे ये कहीं ना कहीं हमें पता चलता है कि द मैन ऑफ Renaissance. उसके अलावा ही बॉर्न इन फ्लोरेंस, फ्लोरेंस में उनका जन्म होता है और वहां से वो काफ़ी सारे देश में घूमते हैं। हम देखेंगे तो ही was patronise by the duke of Milan. Milan करके जो देश है वहाँ के जो ड्यूक थे उन्होंने उनको जगह दी कि आप खुद को डेवलप कीजिए, और उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी पेंटिंग्स बनाई। मोनालिसा और लास्ट सपर जैसी पेंटिंग्स यहाँ पे बनाई गई। leonardo da vinci ने जैसे कि पेंटिंग्स में एक्सप्रेशन यूज किए, उन्होंने दिखाया कि देखिए भाई पेंटिंग्स होती है, एक्सप्रेशंस होते हैं, इंसान है, इंसान पे फोकस रही, ये सब चीज़ें लोगों तक पहुंचाई गई। leonardo da vinci के तरह मिशेल एंगेलो जो थे वो भी एक हम कहेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट पेंटर करके उभरे। मिशेल एंगेलो जो थे वो एक, अ, सॉरी, अ, स्कल्पचर भी थे और पेंटर भी थे, ये हमें स्कल्प्टर भी थे और पेंटर भी थे, जो मूर्तियां भी बनाते थे और पेंटिंग भी करते थे, ऐसे व्यक्ति थे मिशेल एंगेलो। अब ये जो थे ये फ्लोरेंस में रहते थे, ये भी फ्लोरेंस में थे and he was patronised by Medici dynasty. तो मेडिकी डायनेस्टी जो थी उन्होंने कहीं ना कहीं इनको एक आगे बढ़ने का मौका दिया था। तो इसके पैटर्न जो थे वो ये थे एंड लेटर वो रोम में आ गए। रोम में आने के बाद उन्होंने बहुत सारी पेंटिंग्स बनाई, बहुत सारे अच्छे अच्छे हम कहेंगे कि, अ, आर्किटेक्चर में हेल्प की, स्कल्पचर्स बनाए, बहुत अच्छी चीज़ें थी। तो आर्किटेक्चर की बात करें या पेंटिंग की बात करें, इनका बहुत बड़ा, अ, अ, ये रहा है कंट्रीब्यूशन। सीलिंग जो आप देखोगे वेटिकन सिटी में जो सिस्टीन चैपल है, उसका सिस्टीन चैपल का जो भी सीलिंग होता है वो मैं आपको बता देता हूँ, देखेंगे आप अच्छे से इसको समझ जाएंगे। ये थे, ये जो है ये आपको मिशेल एंगेलो देखने मिलते हैं। ये जो सिस्टीन चैपल है इसका आप देखिए सीलिंग, ये जो चर्च है सिस्टीन चैपल, इसमें जब आप जाओगे वेटिकन में तो इसके सीलिंग पे आपको बहुत सारी पेंटिंग्स और ब्यूटीफुल वर्क देखने मिलता है। सब कुछ किया था सिस्टीन चैपल ने, तो हर चीज़ को यहाँ पे ह्यूमनिज्म से जोड़ के दिखाया जा रहा है। देखिए ह्यूमनिज्म यहाँ पे बहुत सारा है। तो ये एक और चीज़ आपको देखने मिलती है मिशेल एंगेलो की। और उसके साथ साथ मिशेल एंगेलो के अगर कहा गया तो 145 फोटोज है उसमें और 394 फिगर्स है। ये 10 फीट तक का है। ये आपको देखने मिलता है कि कितना बड़ा एक सीलिंग के ऊपर कितने पेंटिंग्स, कितने फोटोज बनाए थे मिशेल एंगेलो ने। उनका मास्टरपीस जो है वो लास्ट जजमेंट है। लास्ट जजमेंट जो होता है वो आज भी पूरे वर्ल्ड में बेस्ट वर्क माना जाता है, one of the best works माना जाता है, जो कि मिशेल एंगेलो ने बनाया था।
यहाँ पे आप देख सकते हैं द लास्ट जजमेंट, इस तरह की यहाँ पे एक पेंटिंग है और ये जो पेंटिंग है यहाँ पे आपको देखने मिलेगी। ये आप देख रहे हैं यहाँ पे चर्च या चैपल में जो आपको देखने मिल रही, यही था the last judgement. Last judgement के साथ साथ द फॉल ऑफ मैन, ये भी यहाँ पे दिखाया जाता है। इंसान किस तरह से आया, ये सब चीज़ें होती है। इंसान पहले कैसा था क्या नहीं, पेंटिंग्स के थ्रू लो, लोगों को दिखाया जा रहा था। यानी ये नहीं था कि सब कुछ भगवान पे है, हर चीज़ के पीछे कहीं ना कहीं ह्यूमनिज्म होता है। यही चीज़ बताने की कोशिश मिशेलेंगेलो हो या फिर हम कहेंगे कि जो leonardo da vinci हो, ये यहाँ कर रहे थे। इन्हीं के साथ साथ एक और आर्टिस्ट आगे आते हैं जिनका नाम था रफ़ाएल। रफ़ाएल जो थे वो कहीं ना कहीं उनकी जो वो भी पेंटिंग्स में ही जाने जाते थे। रफ़ाएल जो थे वो 37 के एज में ही उनकी डेथ हो गई, बट उन्होंने काफ़ी सारी अच्छी अच्छी पेंटिंग्स तब तक बना ली थी, जिसमें से फेमस थी मैडोना वाली पेंटिंग। मैडोना वाली पेंटिंग के लिए रफ़ाएल जो है ये बहुत ज़्यादा माने जाते हैं। अगर आप रफ़ाएल को देखोगे तो ये है रफ़ाएल, जिनकी कम एज में डेथ हो गई, इसलिए आपको इनके पिक्चर में इनकी एज भी काफ़ी कम दिख रही है। तो ये यहाँ पे आप देखोगे ये है मैडोना वाली पेंटिंग, जहाँ पे कहीं ना कहीं दिख रहा है कि भगवान भी कहीं ना कहीं हम कहेंगे कि इंसान ही थे और इंसान की तरह ही थे। ये मडोना वाले पेंटिंग में बताते हैं कहीं ना कहीं रफ़ाएल। और उसके अलावा उन्होंने काफ़ी सारे स्कल्पचर्स भी बनाए, यहाँ पे आप देख सकते हैं, मूर्तियाँ भी, सॉरी यहाँ पे हम कहेंगे पेंटिंग के लिए जाने जाते हैं मडोना वाले पेंटिंग के लिए। उसके साथ साथ आपको ये बता दूं कि जो वेनेशियन स्कूल थी, है ना, वेनेशियन स्कूल थी is an excellent illustration of secularisation of Renaissance art. तो हर जगह सेक्युलरिज्म था, भगवान नहीं, सब चीज़ें सेक्युलर होगी, ये चीज़ें देखी जा रही थी। और क्रिएटिव एक्सप्रेशन थे वेनिस में, आप यहाँ पे देख रहे हैं तो वेनिस में आप देख सकते हैं कि काफ़ी क्रिएटिव एक्सप्रेशन डाले जाते हैं। उसके अलावा टिटियन जो थे ये, या फिर टिंटोरेटो जो है, ये भी हम कहेंगे, ये दो वेनिस के मोस्ट फेमस पेंटर रहे। रफ़ाएल के ही बाद के कुछ पेंटर्स आपको देखने मिलते हैं, उन्हीं के वक्त के कुछ पेंटर्स देखने मिलते हैं। टिटिशियन या फिर हम कहेंगे टिशियन या फिर हम कहेंगे दैट इज टिंटोरेटो करके जो थे। तो इटालियन वर्ड से ज़्यादातर या फिर हम कहेंगे इटालियन लैंग्वेज में काफ़ी अच्छे इसके प्रोनाउंसिएशन होते हैं, बट इसके प्रोनाउंसिएशन मैं बहुत अच्छे से नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मैं इटालियन लैंग्वेज को बहुत अच्छे से नहीं जानता हूँ। तो रफ़ाएल के बारे में आपको ये चीज़ें पता चलती हैं। रफ़ाएल के बाद अब आपने देखे कि पेंटर्स का कहीं ना कहीं renaissance का बहुत बड़ा एक इम्पोर्टेंस रहा है, जिस कारण लोग कहीं ना कहीं नई चीज़ें यहाँ पे कर सकते थे, सोच सकते थे। इनके बाद स्कल्पचर की अगर बात करें तो आर्ट ऑफ स्कल्पचर जो था वो कहीं ना कहीं renaissance period के वक्त बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रहा था। जो फोर फादर थे renaissance आर्ट के, दैट इज लोरेंजो गिबर्टी करके जो है 1378 से 1455 के बीच में जो रहे हैं, the stunning doors of Florence baptistery, जो यहाँ पे बनाए गए। डुअर्स जो है उसके ऊपर जो बहुत बेहतरीन स्कल्पचर्स बनाए गए हैं वो इन्होंने ही बनाए हैं। और मिशेल एंगेलो जो है वो भी कहीं ना कहीं बहुत अच्छे एक कुछ स्कल्पचर्स बनाते हैं। मिशेल एंगेलो के हमको कुछ स्कल्पचर्स दिखा देता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं मिशेल एंगेलो के इस तरह के स्कल्पचर है, पीटा करके इसको कहा जाता है, बहुत फेमस है ये स्कल्पचर। यहाँ पे आप देख रहे हैं मदर मेरी है जीसस क्राइस्ट को लेके। तो ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें भी यहाँ पे बनाई जा रही थी। स्कल्पचर्स जो थे यहाँ कहीं ना कहीं उसका कहीं ना कहीं हम कहेंगे कि चेंज आ रहे थे, या फिर हम कहेंगे डोनाटेलो जो है ही constructed Saint George statue in Florence and Saint Mark statue in Venice. ये सब स्टैचूज भी यहाँ पे बनाए जा रहे थे। सेंट जॉर्ज का स्टैचू हो फ्लोरेंस में या फिर सेंट मार्क का स्टैचू हो वेनिस में, ये भी यहाँ बनाए गए। और मिशेल एंगेलो जो थे वो कहीं ना कहीं स्कल्पचर के साथ साथ पेंटिंग भी करते थे, तो दोनों चीज़ें एक साथ आपको देखने मिलती भी थी। ये देखने के अलावा मेडिकी फैमिली जो है फ्लोरेंस में, उनका इन्होंने बहुत अच्छा कार्विंग किया है मिशेल एंगेलो ने। आपको पता है मेडिकी जो, जो भी मेडिकी का रूल था उसी के वक्त ही इनको कहीं ना कहीं पैट्रोनेज वहाँ से ही प्रोवाइड हुआ था, तो इन्होंने उनके लिए बताए बनाए भी थे। उसके अलावा हम कहेंगे ब्रूनेलेशी जो है या रोबिया जो है, उन्होंने भी वो काफ़ी अच्छे स्कल्प्टर्स माने जाते हैं उस टाइम के। सेंट पीटर चर्च जो है रोम में, उसमें बहुत सारा आर्किटेक्चर आपको देखने मिलता है, अच्छा अच्छा आर्किटेक्चर renaissance के टाइम का। सो ये जो आपको देखने मिल रहा है ये है सेंट पीटर्स चर्च जो कि रोम का है। देख रहे हैं कितना ब्यूटीफुल बनाया गया है, बहुत अच्छे से यहाँ पे हर चीज़ है, थोड़ा सेक्युलर टाइप का आपको देखने मिल रहा है, काफ़ी ज़्यादा सेक्युलरिज्म इसमें है। तो ये इस तरह के चर्च भी बनने लगे थे। तो आप देख रहे हैं ब्यूटीफुल चर्च इन रोम जो है ये भी इस वक्त के ही है। यहाँ के स्कल्पचर्स की जानते हो खासियत क्या थी, इंपॉर्टेंस क्या था इनके वक्त के जो स्कल्पचर थे ना renaissance के, वो स्कल्पचर्स वॉल से अलग इंडिपेंडेंटली बनाए जाते थे। पहले जो स्कल्पचर्स थे वॉल के ही ऊपर बनाए जाते थे, कहीं कहीं पे एंट्रेंस पे बना दिया, अभी वो इंडिपेंडेंटली यहाँ पे बनाए जाते थे, है ना। तो इंडिपेंडेंटली बनाए जाना ये भी यहाँ कहीं ना कहीं हम कहेंगे कि इन स्कल्पचर का एक सिग्निफिकेंट, एक हम कहेंगे खासियत थी, ये इनका कहीं ना कहीं स्पेशलिटी थी। ये होने के अलावा अब हम यहाँ पे स्कल्पचर को भी पूरा कर लेते हैं। स्कल्पचर को पढ़ने के बाद जो अगला टॉपिक हमें जाना है that is renaissance और साइंस। साइंस की क्या बात करते हैं तो फ्रांसिस बेकॉन जो थे is widely considered as founding father of modern sciences. Science तो बहुत ज़्यादा सामने आ रहे थे। निकोलस कॉपरनिकस जो थे उन्होंने हेलियोसेंट्रिक हाइपोथेसिस दिया था। हेलियोसेंट्रिक हाइपोथेसिस देते हैं निकोलस कॉपरनिकस। सो ये जो हेलियोसेंट्रिक हाइपोथेसिस था इससे ये दिखाया जाता है कि बीच में सन है और सन के रिवॉल्व कर रहे हैं पूरे के पूरे प्लैनेट्स इंक्लूडिंग अर्थ, ये बताया गया कॉपरनिकस द्वारा। सर आइजैक न्यूटन जो थे उन्होंने ग्रेविटेशन बताया, हर चीज के पीछे ग्रेविटेशन है। ये क्यों घूम रहे हैं? क्योंकि ग्रेविटेशन है। हम ये नहीं कहेंगे कि भगवान इनको घुमा रहा है। जो चर्च यहाँ पे सुपरस्टिशियस चीजें बता रहा था वो सुपरस्टिशियस चीजें नहीं है, भगवान नहीं घुमा रहा है, उनके पीछे कहीं ना कहीं ग्रेविटेशन है जिस कारण ये सब घूम रहे हैं।
कॉपरनिकस ने कहा कि सन हमारे आजू बाजू नहीं घूमता है, सन के अराउंड हम घूमते हैं। जॉनस केपलर आए जिन्होंने यहाँ प्लानिटरी मोशन के लिए लॉज दिखाए कि किस तरह से प्लैनेट्स मूव करते हैं। गैलीली, गैलीलियो गैलीली आए, गैलीलियो गैलीली ने टेलीस्कोप बना के यहाँ से दिखाया कि कॉपरनिकस की जो आइडिया थी वो एकदम परफेक्ट थी, सच में प्लैनेट जो होते हैं ये रिवॉल्व करते हैं अराउंड द सन, ये भी गैलीलियो ने दिखाया। कॉर्डस जो थे उन्होंने सल्फ्यूरिक एसिड और अल्कोहल अल्कोहलिक मिक्सचर बना के दिखाए। हेलमोंट जो थे डिस्कवर्ड कार्बन डाइऑक्साइड, तो वेर्सेलियस जो थे ही authored the book on human human anatomy. तो ह्यूमन एनाटॉमी पे और भी यहाँ पे बिग बुक बनाई गई थी, that is Vesalius द्वारा। तो वेसेलियस हो या फिर हम कहेंगे हेलमोंट हो, ये सब चीज़ों की, ये सब लोगों की जो डिस्कवरीज थी ये बहुत ही बेहतरीन साबित हो रही थी उस टाइम पे। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एनाटॉमी जो है, ह्यूमन एनाटॉमी, वो क्या होती है, वैसे तो आपको इसका मीनिंग पता ही होगा। तो एनाटॉमी एक ऐसी साइंस की ब्रांच होती है जिसमें स्पेशली ह्यूमन, एनिमल्स या बाकी लिविंग ऑर्गेनिजम्स को स्टडी किया जाता है उनके एक एक पार्ट को रख के। जैसे कोई कोई अलग अलग जो हमारे बॉडी में पार्ट्स है उनकी इंटरनल वर्किंग कैसे हो रही है, ब्लड सर्कुलेशन हो रहा है, ये हो रहा है। पहले खून बह रहा है तो बोलेंगे नहीं नहीं भगवान ही इसको रोक सकता है, कैसे रोका जाएगा ये चर्च बताएगा, फिर रिचुअल्स करना पड़ेगा, आपको करप्ट प्रैक्टिसेस में फंसाया जाएगा। इन्होंने बोला कि हर चीज़ की एक वर्किंग होती है, हर एक पार्ट सेपरेट है जो सेपरेटली अपना इंटरनल वर्क कर रहा है, इस कारण ये सब हो रहा है। ये भी renaissance में काफ़ी सारा साइंस हमें देखने मिलता है। इसके अलावा हम कहेंगे Astronomy. Astronomy की बात करें तो जेम्स केपलर जो थे वो जैसे मैंने आपको बताया अर्थ और अदर प्लैनेट जो होते हैं वो सन के अराउंड मूव करते ये बताते हैं। गैलीलियो ने पूरे मोशन ऑफ प्लैनेट्स और स्टार्स को स्टडी करा, तो सर आइजैक न्यूटन ने कहीं ना कहीं ग्रेविटी के बारे में बताया, ग्रेविटेशनल लॉ देखे, इस कारण ये मोशन वाली चीज़ें जो है ये होती है, ये भी उन्होंने बताया। तो Astronomy जो है ये साइंस से ही जुड़ी हुई चीज़ है, बट हम थोड़ा सा उसको डिफरेंटली मैंने आपको डिस्कस किया, क्योंकि कैसा होता है कि अलग अलग टॉपिक करके हर चीज़ को पढ़ना होता है, तो हमने इसको भी स्टडी किया Astronomy को। उसके बाद Medical साइंसेस पे क्या विचार थे, Medical साइंसेस जो थे वो तो यहाँ बहुत एडवांस हो चुके थे। विलियम हार्वी जो थे एक इंग्लिश फिजिशियन थे, डॉक्टर थे, उन्होंने ये बताया कि ब्लड सर्कुलेशन जो होता है वो हार्ट से होता है और बॉडी के हर पार्ट तक पहुंच के वापस से हार्ट में जाता है हमारा ब्लड। तो हार्ट जो होता है पंप करता है ब्लड को। ये कंसेप्ट समझना जरूरी था क्योंकि चर्च हमें कुछ अलग बताएगा और फिर हमें बोलेगा कि ऐसा ऐसा हुआ है आपको और आपको बचा सकते हैं सिर्फ हम, ऐसा कुछ नहीं है। उसके अलावा पैरासेल्सस जो थे, पैरे, पैरासेल्सस जो थे, पैरासेल्सस जो थे establish the tight relationship between medicine and chemistry. उन्होंने यही बोला कि केमिस्ट्री जो है वो मेडिसिन से जुड़ी हुई है। अगर आपको केमिस्ट्री में सब चीज़ें केमिकल्स का नॉलेज होगा तो यहाँ पे हम नई नई दवाइयाँ बना सकते हैं।
उसके अलावा कॉर्डस जो थे, he created ether by combining alcohol and sulphuric acid, है ना। तो एथर बनाया गया, आपको पता है एथर जो होता है, आप केमिस्ट्री पढ़ते हो आपको एथर आता है। एथर जो होता है वो अल्कोहलिक और सल्फ्यूरिक एसिड को मिला के बनाते हैं और कॉर्डस ने ये बना के दिखाया। कार्बन डाइऑक्साइड था, इसको हेलमोंट ने डिस्कवर तो कर ही दिया था। इस तरह से हम कह सकते हैं कि Medical साइंसेस में बहुत बड़ी अचीवमेंट हमने हासिल की थी उस वक्त, वो थी renaissance के टाइम पे। ये होने के अलावा मैथमेटिक्स का क्या ख्याल था, तो अरब के साथ तो हमारे व्यापार चल ही, जो अरब के साथ यूरोप के व्यापार तो चल ही रहे थे। अरब से फिर अलजेब्रा हो गया या इंडियन न्यूमरल्स जो थे हमारे साइड से वो वेस्ट तक पहुंचने लगे। अरब जो थे वो कहीं ना कहीं हमारे यहाँ का नॉलेज लेके यूरोप में पहुंचा रहे थे। इस कारण इंडियन न्यूमरल्स हो गए या अलजेब्रा हो गया, ये सब चीज़ें वहाँ पहुँचने लगे। और स्टीवन जो थे, स्टेविन, स्टेविन ने प्रपोज किया कहीं ना कहीं कॉइनेज, वेट्स और इंस्ट्रूमेंट मेजर्स। तो यहाँ से कॉइन्स भी आए, वेट्स आए, मेजर्स आए, बार्टर सिस्टम कहीं ना कहीं गायब होने लगा, नई नई चीज़ें आने लगी, कैलकुलेशंस अच्छे होने लगे, सब चीज़ों के कैलकुलेशंस के थ्रू हम चीज़ों को अच्छे से जान पहचानने लगे। ये चीज़ें बहुत अच्छी होने लगी यूरोप में। तो मैथमेटिक्स जो था इसने बहुत अच्छा एक रोल प्ले किया था। तो ये सब फीचर्स थे renaissance के और इम्पोर्टेंस था renaissance का। अब हम यहाँ पे अगर आए हमारे पहले स्लाइड में, तो हम अब तक जो टॉपिक कवर कर चुके हैं उसमें हम फीचर्स और इंपॉर्टेंस जो है, जिसमें हमने ये सब चीज़ें rebirth, rediscovery, classical language, painting, sculpture, science, astronomy, medical sciences and mathematics, इन सब चीज़ों को स्टडी किया। हमने मीनिंग पढ़ा, बैकग्राउंड पढ़ा, ओरिजिन पढ़ा, Italy बर्थ प्लेस था ये पढ़ा, फैक्टर्स पढ़े जिसमें हमने फ्यूडलिज्म का डाउनफॉल, चर्च का डोमिनेशन कम होना, इन्फ्लुएंस कम होना, या फिर हम कहेंगे Geographical Discovery होना, printing press का इन्वेंशन होना, कॉन्स्टेंटिनोपल का गिरना, या फिर हम कहेंगे कि New Trade Routes का मिलना, ये सब चीज़ें हमारे पढ़ के हो गई। यहाँ पे हमने renaissance को कंप्लीट किया, बट हर चीज़ को कंक्लूड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। कंक्लूजन ये पार्ट मेनली मैंने इसीलिए रखा है आपके इसमें क्योंकि world history mainly answer writing से जुड़ा हुआ है और आपको world history पे आंसर राइटिंग करना है तो आपको कंक्लूजन अच्छा पता होना चाहिए। तो इन चीज़ों को अगर हम एक जगह कंक्लूड करें तो हमें यहाँ पे ये पता चलता है कि it is important to remember that what Renaissance scientist began learning by questioning. इन्होंने जो भी चीज़ें की वो क्वेश्चनिंग करके ही की, हर चीज़ पे क्वेश्चन किए गए कि कैसा होता है, हर चीज़ को ऑब्जर्व किया गया, हर चीज़ पे एक्सपेरिमेंट किया गया, है ना। यही मेथड थी जिससे साइंटिस्ट जो थे वो आज भी यूज कर रहे हैं। आज भी साइंटिस्ट को हर चीज़ पे क्वेश्चन करना पड़ता है, ये होगा तो कैसे होगा, उसको ऑब्जर्व करना पड़ता है और उस पर एक्सपेरिमेंट्स करना पड़ता है। तो उस वक्त के साइंटिस्ट से आज के साइंटिस्ट जो है ये उस टेक्निक को यूज कर पा रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। सो ये इसी को कहा जाता है scientific method. So it is by applying this method that our knowledge has grown so greatly. और यही, यही वो मेथड थी जिससे हमारा नॉलेज भी बहुत अच्छे से आगे बढ़ पाए, हम ये कह सकते हैं।
तो साइंटिफिक मेथड आपके अंदर होना चाहिए, साइंटिफिक टेम्पर आप पे होना चाहिए, आपने क्वेश्चनिंग करना चाहिए, ऑब्जर्वेशन करना चाहिए या एक्सपेरिमेंटेशन के बेसिस पे आपने सभी चीज़ें करना चाहिए। तो आज आपने जो चीज़ें पढ़ी वो renaissance का थर्ड लेक्चर पढ़ा World History का। और अगर आपको ये वीडियोस पसंद आते तो उन्हें लाइक करना ना भूले, शेयर करते रहिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को ताकि आपको नए नए वीडियोस मिलते रहे। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे और आप कहीं पीछे ना छूट जाए। उसके साथ साथ अगर आप मेरे पेज, मुझे पेजेस को फॉलो करना चाहते हैं फेसबुक पे for more information Shreyas Badiye, Shreyas Badiye interpretation को आप फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम में मुझसे कनेक्ट करना चाहते हो तो Shreyas Badiye the peace lover पे आप मुझे कनेक्ट हो सकते हो। मेल करना चाहते हो तो Shreyas Badiye at the rate Gmail dot com पे आप मुझे मेल भी कर सकते हो। इसी तरह हम अगले लेक्चर में मिलते रहेंगे। याद रखिएगा, नॉलेज बांटने से बढ़ता है। इसी एक चीज़ के साथ मैं आपसे अगले लेक्चर में मिलता हूँ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Take care and have a good day.